सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet number 28 डिस्कस कर रहे हैं। CLASS6 की worksheet है, SUBJECT ENGLISH है, 18 OCTOBER 2021 की worksheet है। टॉपिक है प्रीपोजिशन। तो प्रीपोजिशन के बारे में पढ़ेंगे बच्चों। देखिए, ऑन मीन्स किसी चीज़ के बिल्कुल ऊपर, ठीक है। इन किसी चीज़ के अंदर, ओवर किसी चीज़ से थोड़ा सा ऊपर, अंडर किसी चीज़ के बिल्कुल नीचे, फार किसी चीज़ से थोड़ा सा दूर, नियर किसी चीज़ के बिल्कुल पास, अप किसी चीज़ के ऊपर और डाउन किसी चीज़ के नीचे। ये पेड़ के नीचे है, ठीक है, और ये इस वाले बादल से ऊपर है, थोड़ा ज़मीन से भी ऊपर है, ठीक है। तो ये होती है प्रीपोजिशन, समझ लेते हैं। A preposition is a word used with a noun or a pronoun to show how the person or thing denoted by the noun or pronoun it stands in relation to something else. एक प्रीपोजिशन एक ऐसा शब्द होता है जिसका संज्ञा या सर्वनाम के साथ प्रयोग किया जाता है ये दिखाने के लिए कि कैसे एक व्यक्ति या किसी चीज़ से संबंधित किसी चीज़ के लिए उसका बोध कराया जाता है, जो कि किसी और चीज़ से उसके संबंध को नाउन, संज्ञा या सर्वनाम के द्वारा दिखाती है। तो मैं आपको बता देती हूँ, थोड़ा सा समझा देती हूँ। प्रीपोजिशन से हम क्या समझते हैं कि मतलब किसी संज्ञा या सर्वनाम से उस चीज़ का क्या रिलेशन होता है, वो ये चीज़ दिखाती है, ठीक है। अब underline the preposition in the following passage, इसमें हम अंडरलाइन करेंगे प्रीपोजिशन को। देखिए, animals like horse, elephant, lion etcetera live on land. जानवर जैसे कि घोड़ा हो गया, हाथी हो गया, शेर आदि कहाँ धरती पर रहते हैं, तो ऑन इसमें प्रीपोजिशन हो गई। Birds fly over houses and trees, पेड़ पर, पेड़ों पर और घरों पर क्या उड़ते हैं, पक्षी जो होते हैं पेड़ों और घरों के ऊपर उड़ते हैं, तो ओवर इसमें क्या हो गया, प्रीपोजिशन हो गया। Fish live in water, fish मछली पानी में रहती हैं, तो इन इसमें प्रीपोजिशन हो गया। आप निशान लगाते जाएंगे, जिनके नीचे मैं अंडरलाइन कर रही हूँ आपको भी अंडरलाइन करनी है, यहाँ लिखा हुआ है ना अंडरलाइन करनी है आपको। Some animals make their houses under soil, कुछ जानवर मिट्टी के नीचे अपना घर बनाते हैं, तो यहाँ पर प्रीपोजिशन हो गया under. Animals like dog, cat, cow and buffalo etcetera live with man as pets. जानवर जैसे कि कुत्ता हो गया, बिल्ली हो गई, गाय, भैंस आदि कैसे एक पालतू की तरह रहते हैं, ठीक है, मनुष्य के साथ एक पालतू की तरह रहते हैं। तो ये हो गया। आगे बढ़ते हैं।
Some animal live near and cities while some other animal live in forest far from noise and crowd. कुछ जानवर तो गाँवों के पास रहते हैं, गाँवों और शहरों के, जबकि कुछ दूसरे जानवर जंगल, जंगलों में रहते हैं जो शोर और भीड़ वाली जगह से दूर होते हैं। तो एक नियर हो गया, यहाँ पर एक फार हो गया, ठीक है, ओके। अब आगे देखते हैं हम, choose the correct preposition to complete the sentence. तो इसमें हमें कोई एक करेक्ट फिल करना है। I keep my book in the bag, in आ जाएगा। मैं अपनी किताबें बैग में रखती हूँ, बैग के अंदर रखती होगी तो इन आएगा। सेकेंड है the fan is on the table, पंखा जो है टेबल पर है, टेबल के ऊपर रखा हुआ है, ठीक है, बहुत ऊपर नहीं है उसके, हवा में तो नहीं रखा जा सकता, इसलिए ऑन आ जाएगा। नेक्स्ट है her toys are lying on the bed, उसकी किताबें या सॉरी उसके खिलौने बिस्तर पर हैं, बेड पर हैं, तो ऑन आ जाएगा, ठीक है, ऑन लिख दिया हमने यहाँ पर। नेक्स्ट है the dog was sleeping under a tree आएगा, पेड़ के नीचे सो रहा था डॉग, ओवर उसके ऊपर तो नहीं सो सकता। नेक्स्ट है when you look up you can see stars in the sky, तो आप तारे कब देख सकते हैं आसमान में? जब आप ऊपर देखेंगे, नीचे देखने पर तो नहीं दिखेंगे ना, तो अप लिखेंगे। The baby fell down suddenly, बच्चा अचानक से नीचे गिर गया, पास में नहीं गिरेगा, नीचे गिरता है, ठीक है, डाउन आ जाएगा। Delhi is far from Chennai, Delhi Chennai से पास है या दूर है? दूर है, फार लिखेंगे। My kite was flying over houses and trees, मेरी पतंग घरों और पेड़ के नीचे उड़ रही थी, तो इसमें क्या आ जाएगा? ओवर। ओके स्टूडेंट्स, तो ये worksheet कंप्लीट हो गई। मिलते हैं नेक्स्ट video में। video अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर देना। Thanks for watching.